तो वीडियो में हम लोग आगे बढ़े और मैं आपको लोन की डिटेल्स बताऊं उसके पहले आप यहाँ पे एक लोन का प्रूफ देख सकते हैं। तो ये लोन हमको मिला hero fincorp ऐप की मदद से। दोस्तों ये एप्लीकेशन लोन देने का प्रोसेस पूरा डिजिटली फॉलो करती है, यानी आप यहाँ पे कोई भी फिजिकल डॉक्यूमेंट नहीं मांगा जाएगा। आपको यहाँ पे सिर्फ अपना पैन कार्ड नंबर, आपका आधार कार्ड नंबर, देन आपको अपना बैंक स्टेटमेंट यहाँ पे वेरीफाई कराना होगा। अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉय से तो भी आपको लोन मिल जाएगा, अगर आप एक सैलरी पर्सन से तो भी आपको लोन मिल जाएगा। अभी मुझे पता है कि आप लोग के माइंड में कई तरह के सवाल आ रहे होंगे। इस वीडियो के अंदर मैं सारे सवाल कवर करने की कोशिश करूंगा। अगर आप एक सैलरी पर्सन से तो आपकी सैलरी कम से कम पंद्रह हजार रुपये होनी चाहिए, तो भी आपको यहाँ से लोन मिल जाएगा। अगर आप एक बिजनेस पर्सन से तो आपका जो सालाना इनकम रहेगा वो तीन लाख रुपए से ज़्यादा होना चाहिए। जो भी आप यहाँ पे कमिटमेंट कर रहे हैं आपको अपने Bank Account के अंदर वो सारी चीजें दिखानी होगी, तभी दोस्तों यहाँ पे आपको लोन मिलेगा। अभी आप में से काफी सारे लोग सोच रहे होंगे कि भाई ये लोन है, इसका पैसा हमारे Bank Account में कितनी देर में आएगा। अगर आपका लोन यहाँ पे अप्रूव हो जाता है और आपकी सारी प्रोसेस यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी, पांच घंटे के अंदर पैसा आपके Bank Account के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते और देख लेते हैं आप हीरो फिन के अंदर लोन कैसे अप्लाई करेंगे। एंड आपका लोन अगर यहाँ पे अप्रूव हो जाता तो साथ के साथ उस पैसे को कैसे अपने Bank Account के अंदर ट्रांसफर करेंगे। तो दोस्तों hero fincorp के अंदर लोन अप्लाई करने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने अपने मोबाइल के अंदर hero fincorp ऐप इंस्टॉल कर लिया। इंस्टॉल करने के बाद आप इसको ओपन करेंगे। जैसे ही आप ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे आपको स्किप के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप स्किप के ऊपर क्लिक करेंगे आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस शो करेगा। यहाँ पे आप अलाउ के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर देना है। देन नीचे एक ऑप्शन है गेट ओटीपी, आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए आप तीन लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं। अगर आप लोन लेना चाह रहे हैं तो गेट नाउ आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप गेट नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे देखिए आप इसे स्क्रॉल करके घटा बढ़ा भी सकते हैं, जितना आपको लोन चाहिए वो लोन अमाउंट आपको यहाँ पे चूज कर लेना है। दोस्तों अगर आप एक बिगनर्स है और आप फर्स्ट टाइम लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पे आपको फर्स्ट टाइम में कम से कम लोन के लिए ही अप्लाई करना होगा। इस लोन को अप्लाई करना चाह रहे हैं तो यहाँ पे देखिए आप लेफ्ट साइड में आपका लोन अमाउंट रहेगा, राइट साइड में अप्लाई फॉर लोन है, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अप्लाई फॉर लोन के ऊपर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे देखिए पर्सनल डिटेल्स देनी होगी। सेकंड ऑप्शन के अंदर आपको अपना केवाईसी करना होगा। थर्ड ऑप्शन के अंदर अपना ई साइन then ई मैंडेट आपको कंप्लीट करना होगा। तो यहाँ पे देखिए गेट स्टार्टेड का ऑप्शन है, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने सभी परमिशंस का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आप एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप एक्सेस के ऊपर क्लिक करेंगे कुछ परमिशंस को आपको अलाउ करना होगा। जैसे ही आप परमिशंस अलाउ करेंगे यहाँ पे आप अपना पैन कार्ड का नंबर भरेंगे, यहाँ पे आप अपना डेट ऑफ बर्थ भरेंगे, यहाँ पे एक चेक बॉक्स लगाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने सभी डिटेल्स भर दिए। नीचे एक ऑप्शन से कंटिन्यू, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो अगर आपने पहले कभी hero fincorp के अंदर लोन के लिए अप्लाई करा होगा तो यहाँ पे आपका ये एड्रेस शो कर देगा। और अगर आप यहाँ पे फर्स्ट टाइम अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे देखिए different form birth above method address, आप इसके थर्ड वाले पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए एड अ न्यू एड्रेस, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जहाँ पे भी आपका लोकेशन रहेगा आप एक बार इसको यूज माय करंट लोकेशन इसके ऊपर सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे देखिए कंफर्म एड्रेस का ऑप्शन है, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंफर्म एड्रेस के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप अपना एड्रेस भरेंगे, यहाँ पे हाउस नंबर भरेंगे, आपके घर के आसपास में कोई लैंडमार्क है जिसको सभी जानते हैं वो यहाँ पे भरेंगे, यहाँ पे चेक बॉक्स लगाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने सभी डिटेल्स भर दी है। सेव एड्रेस आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सेव एड्रेस के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे आप अपने फादर का नाम भरेंगे, यहाँ पे आप अपनी मदर का नाम भरेंगे, यहाँ पे आपको अपना जेंडर बताना होगा, अगर मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल। यहाँ पे आपको अपना एम्प्लॉयमेंट टाइप बताना होगा, किस टाइप का आपका एम्प्लॉयमेंट टाइप है। अगर आप एक सैलरी पर्सन है तो सैलरी, आप एक सेल्फ एम्प्लॉय है तो सेल्फ एम्प्लॉय के ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आपको अपना इंडस्ट्री का टाइप बताना होगा, किस इंडस्ट्री के अंदर आप काम करते हैं, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो मल्टीपल इंडस्ट्रीज आपको शो करेगा। तो जो भी आपका इंडस्ट्री रहेगा आप उसको चुनेंगे। यहाँ पे देखिए कंपनी का नाम भरेंगे, किस कंपनी के अंदर आप काम करते हैं तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जिस भी कंपनी में आप काम करते हैं वो कंपनी का नाम चुनेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने सभी डिटेल्स भर दिए। नीचे एक ऑप्शन है नेक्स्ट का, आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन है, तो आप पहले वाले पे क्लिक करेंगे सैलरी अकाउंट, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। नीचे एक ऑप्शन है कंटिन्यू, आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे जिस बैंक में भी आपकी सैलरी आती है वो Bank Account आपको यहाँ पे चूज करना होगा। तो यहाँ पे देखिए मल्टीपल टाइप के बैंक आपको शो कर रहा है और आपका बैंक यहाँ पे शो नहीं करता तो यहाँ पे आप सर्च करके भी आप अपना बैंक चुन सकते हैं। जैसे ही आप अपना बैंक चुनेंगे आपके बैंक साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उसके ऊपर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आप यहाँ पे भरेंगे। जैसे ही आप अपना ओटीपी फिल करेंगे जिस बैंक का भी आपका अकाउंट रहेगा वो यहाँ पे शो कर देगा। तो इस Bank Account के अंदर आप पैसा लेना चाह रहे हैं तो यहाँ पे चेक बॉक्स लगाएंगे। नीचे एक ऑप्शन से प्रोसीड, आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप प्रोसीड करेंगे आपको यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। आपके Bank Account में ये लोग एक रुपया डाल के वेरीफाई करेंगे। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके का इंटरफेस शो करेगा। आपको यहाँ पे पेज को स्किप या रिफ्रेश नहीं करना है। तो यहाँ पे देखिए आपका बैंक वेरीफाई किया जा रहा है। अगर सभी डाटा सही रहा तो आपको लोन का ऑफर शो कर देंगे। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं हमारे लिए लोन ऑफर आ चुका है। तो यहाँ पे आप लोन ऑफर देख सकते हैं, हमारी प्रोफाइल के लिए इतना लोन अमाउंट एलिजिबल है। यहाँ पे आप टाइम ड्यूरेशन देख सकते हैं। तो आप इस एरो के ऊपर स्क्रॉल करके इसे घटा बढ़ा भी सकते हैं। यहाँ पे आप लोन अमाउंट देख सकते हैं, आपको जितने लोन अमाउंट की जरूरत हो उस हिसाब से यहाँ पे आप चूज कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप फर्स्ट टाइम में लोन ले रहे हैं तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप यहाँ पे पहले कम अमाउंट का लोन लें, क्योंकि जब आप फर्स्ट टाइम पर्सनल लोन लेते हैं तो आपको ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज देना पड़ता है। पहली बार में आप कम लोन लेंगे, देन वो लोन चुकाने के बाद आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हो जाएगा, फिर आपको यहाँ पे ज़्यादा लोन के लिए अप्लाई करना होगा। तो यहाँ पे देखिए इस लोन की सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पे आपको कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं देना अगर आप इनके पहले से कस्टमर है। और यहाँ पे देखिए जो पैसा रहेगा पाँच घंटे में आपके बैंक अकाउंट के अंदर क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो इनका रेट ऑफ इंटरेस्ट भी काफी कम है, अगर आप दूसरी कंपनियों की तुलना में देखेंगे hero fincorp का रेट ऑफ इंटरेस्ट काफी कम है। तो अगर आप इस लोन अमाउंट को अपने बैंक अकाउंट में लेना चाह रहे हैं तो यहाँ पे देखिए प्रोसीड विद सिलेक्ट लोन, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पे प्रोसीड करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस शो कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आपको एक इंश्योरेंस बाय करना होगा। अगर आप इनसे पर्सनल लोन लेना चाह रहे हैं और आप यहाँ पे इनका इंश्योरेंस बाय नहीं करेंगे तो हो सकता है आपका लोन यहाँ पे डिक्लाइन भी कर दिया जाए। यहाँ पे आपको दो डिटेल्स देनी होगी। पहले यहाँ पे नॉमिनी डिटेल्स भरेंगे और यहाँ पे आपका इंश्योरेंस का अमाउंट शो करेगा। तो यहाँ पे देखिए टोटल हमारा जो प्रीमियम है यहाँ पे आप देख सकते हैं और कब से कब तक ये कवर रहेगा। अभी दोस्तों इसका बेनिफिट आपको ये मिलेगा कि मान लीजिए आप लोन लेते हैं, देन उसके बाद आपके कुछ डेट वगैरह हो जाता है तो आपका लोन पूरा यहाँ पे माफ कर दिया जाएगा। तो कंपनियां अपना जब भी पैसा देती है तो वो कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहती है, तो वो सभी कस्टमर का यहाँ पे इंश्योरेंस करती है ताकि उनका पैसा भी ना डूबे और जो लोन ले रहे हैं उनकी फैमिली के ऊपर भी एक्स्ट्रा बर्डन ना आए। तो यहाँ पे देखिए आपको एक नॉमिनीज डिटेल्स यहाँ पे देना होगा। तो यहाँ नॉमिनीज का नाम भरेंगे, यहाँ पे क्लिक करके आप उनका जेंडर चुनेंगे, अगर मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल। यहाँ पे क्लिक करके आप उनका डेट ऑफ बर्थ भरेंगे, यहाँ पे आप क्लिक करके उनका रिलेशंस भरेंगे, यहाँ पे उनका मोबाइल नंबर भरेंगे। नीचे एक ऑप्शन है सबमिट, आप सबमिट के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस शो कर देगा। तो यहाँ पे देखिए आपका लोन एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे शो करेगा, कितना लोन अमाउंट है वो शो करेगा, जो भी आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा वो शो करेगा, कितना ईएमआई आएगा वो शो करेगा, आपके बैंक अकाउंट में कितना पैसा क्रेडिट होगा वो शो करेगा, यहाँ पे फर्स्ट ईएमआई आपका कब से रहेगा वो शो करेगा, यहाँ पे एंड ईएमआई आपका कब रहेगा वो शो करेगा। तो यहाँ पे देखिए लोन से रिलेटेड सभी जानकारी दी गई है। तो अगर आप इस पैसे को अपने बैंक अकाउंट में लेना चाह रहे हैं तो यहाँ पे देखिए कंटिन्यू का ऑप्शन है, आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। देन उसके बाद आपको ई ने साइन करना होगा ओटीपी से। देन पांच घंटे के अंदर ये पैसा आपके बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ जानकारी आप लोग को काफी अच्छी लगी होगी। फिर भी hero fincorp से लोन कैसे लेते हैं इससे रिलेटेड आपका कोई सवाल है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करें, मैं कोशिश करूंगा एक जेन्युइन रिप्लाई देने की। चलिए दोस्तों मिलते हैं और किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। चलिए धन्यवाद।